पैरा ग्लाइडिंग के लिए प्रसिद बिलिंग घाटी से पैरा ग्लाइडिंग की फ्लाइंग के बाद एक पाइलिट लापता हो गया है पंतारिस वर्षे दिल्ले निवासे रोहत बढ़ोरिया काफी समय से बील्ड में रह रहा था और उसने शुकरवार को बिलिंग से उडान भरी थी इसके बाद वापस नहीं लोटा उसके साथ उडान भर रहे अन्य पाइलिटों ने बताया कि रोहित को आखरी बार उतराला के उपर के पहाडियों पर देखा गया पाइलिट के पास रेडियो आदिना होने से भी उसको ढूनने में दिक्कत आ रही है शनिवार सुभर हलिकॉप्टर की मदद से इस पाइलट को ढूनने के लिए रेस्क्य शुरू हो गया है पैराग्लाइडिंग के सुपरवाइजर रन विजेस ने बताया कि पाइलट को ढूनना जा रहा है उसने कहां लेंड किया है इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है SDM बैजनाथ छविनांटा ने बताया कि दिल्ली निवासी पाइलेट रोहित कुमार उतराला की पहाडियों में लापता हो गया है उसे ढूनने का प्रयास किया जा रहा है थाना प्रभारी बैजनाथ ओम प्रकाश ठाकुर ने बताया कि पुलिस तथा पैरा ग्लाइडिंग एसोसेशन की रेस्क्यू टीम मौके पर गई हुई है और परिजुनों द्वारा चौपर की विवस्था उक्त वेक्ति को ढूनने का प्रयास किया जा रहा है हिवाचल दस्तक वेब टीवी के लिए बैजनाथ से कमल गुपता